नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं शुक्र राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 7 जुलाई 2024 प्रातः चार बजकर के बत्तीस मिनट पर आकर्षण, दाम्पत्य, सौंदर्य, ऐश्वर्य, वैभव, कला, संगीत के प्रतिनिधि ग्रह शुक्र अपनी वर्तमान वायु तत्वीय राशि MITHUN राशि को छोड़कर चंद्रमा की राशि जल तत्वीय राशि कर्क राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वो 31 जुलाई 2024 तक रहेंगे और इसके पश्चात ग्रहों के राजा सूर्य की राशि सिंह में प्रवेश कर जाएंगे। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है, आइए इस विषय पर हम बृहद चर्चा करें। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में ही बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। एक और बात देखिए, शुक्र काल पुरुष का सुख है और जब बात सुख की चल रही हो तो वहां दुख की भी चर्चा होगी, तो उस दुख की उत्पत्ति सुख से ही होगी। सो ये बात सदैव ध्यान रखिएगा कि अगर हर राशि के लिए मैं कहीं ना कहीं ये कहता हूं कि इसमें ये अच्छाई है, तो सीधी सी बात है, शुक्र की हम चर्चा कर रहे हैं, सुख ऐश्वर्य के कारक की चर्चा कर रहे हैं। एक और बात प्रिय दर्शकों, अब देखिए जरा सा समझने का प्रयत्न करिए तो 7 जुलाई को शुक्र राशि परिवर्तन करेंगे और पुनः 31 जुलाई को राशि परिवर्तन करेंगे, यानी इसी महीने में इनका राशि परिवर्तन हो जाएगा। कई बार विचार मन में उत्पन्न होता है कि इतने कम समय में, अल्प समय में क्या प्रभाव मिल जाएगा। अब इस गोचर को जरा एक बार समझने का प्रयत्न करिए। शुक्र कर्क राशि में गोचर करेंगे जो कि चंद्रमा की राशि है। इसके अंतर्गत 3 नक्षत्र आपको मिलेंगे, पुनर्वसु, यहां 3 चरण होगा। इसके अलावा इस राशि में शनिदेव का जो नक्षत्र है पुष्य, उसका 4 चरण होगा और आश्लेषा का चरण। अब देखा जाए तो इन तीनों ही नक्षत्रों में, यानी बुध के नक्षत्र शनि और गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा का शुक्र का संचरण है। अब ये शुक्र गुरु के साथ तो लाभ संबंध बनाएंगे, पर राहु की दृष्टि से दृष्टि, राहु से नवम पंचम योग बनाएंगे, पर राहु की दृष्टि से दृष्टि, उसमें भी शनिदेव के साथ जबकि पुष्य नक्षत्र में 4 चरण बिताएंगे। विशेष समझना यही है कि शनिदेव के साथ षडाष्टक योग में होंगे। अब जरा ध्यान से समझिए, शुक्र को दाम्पत्य का कारक कहा गया है। यह हर किसी के लिए दाम्पत्य के कारक हैं। राहु की दृष्टि से दृष्ट शनि के नक्षत्र में शनि से षडाष्टक योग कर, का निर्माण किए हुए जिनके दाम्पत्य जीवन में परेशानी की स्थिति चल रही होगी पहले से, उनके लिए कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करने वाली स्थिति बनेगी। अब देखा जाए तो हर किसी के तो दाम्पत्य में परेशानी चल नहीं रही है, तो संभव है उनको क्या पता चलेगा। अगर उनका जीवन साथी के साथ अगर ये ऐसा कुछ योग है भी तो जीवन साथी के साथ तू तू मैं मैं हो जाए तो उनको लगेगा ये तो रोज की बात हुई। नहीं, ये विशेष प्रभाव उन पर दिखाई पड़ जाएगा जिनके दाम्पत्य में पहले से दरार है, तब फिर वो टूटने की नौबत आ जाएगी या टूट ही जाएगी। ये समझने का विषय है। आप चरित्रहीनता रोज तो नहीं करते, कभी किसी कारण विशेष परिस्थिति में कभी कोई मित्र मिल गया, कभी कोई गलत आदत मन में विचार उत्पन्न हुआ, और कई बार लोग अपनों से जब भटकते हैं तो दूसरों की तरफ भागते हैं, तो फिर ये समय वहां काम आएगा। तो देखिए, घटनाएं घटित तो होती अवश्य हैं, अब हर किसी के साथ एक जैसी नहीं होती, क्योंकि हर किसी की परिस्थिति एक जैसी नहीं है, और ये जो राशिफल है ये सबके लिए हम बता रहे होते हैं, तो इसके चलते कई बार लगता है कि इतने कम समय में क्या प्रभाव मिलेगा। आइए चलते हैं और चर्चा करते हैं MESH से लेकर के मीन तक प्रत्येक राशि के जातकों के लिए शुक्र के इस गोचर को। चर्चा सबसे पहले MESH की है। MESH के लिए शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से कहां होने जा रहा है? चतुर्थ में होने जा रहा है। अब चौथा भाव जो है, यहां पर शुक्र दिग्बली होते हैं। गौर करिए तो इनका दिग्बली होना बहुत अच्छा है। ये दोस्तों का भाव है, जनता का भाव है, आपके सुखों का भाव है। फलतः आपका घूमना फिरना, आनंद करना, परिवार में प्रेम बना रहना, ये सारी स्थितियां उत्पन्न होंगी। परंतु यहां भी बहुत सचेत रहना है और सम-, समझना भी है। जैसा मैंने कहा, राहु की दृष्टि से दृष्ट और शनि के नक्षत्र में जब ये पहुंचेंगे तीन चरण पुनर्वसु का बिताने के बाद पुष्य में, तो ये शनि के साथ षडाष्टक योग में है, तो यहां पारिवारिक क्लेश का जन्म होगा, परिवार के मध्य कलह की स्थिति उत्पन्न होगी। हालांकि आपके सुख सुविधाओं में कोई कमी नहीं उत्पन्न होने वाली, ये बात भी ध्यान रखना है। काम में मन कम लगेगा, दोस्ती के चक्कर में गलत आदत, गलत राह पर भी आप जा सकते हैं, कुछ ऐसे कार्य भी आपके द्वारा हो सकते हैं जिससे आपकी छवि खराब हो। करियर में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो वो सब कुछ होगा, इस मामले में कहीं कोई संशय नहीं। आप घर, गाड़ी, बंगला, सुख, अपनी हैसियत, अपनी परिस्थिति के हिसाब से वो सब सुख हासिल कर सकते हैं, क्योंकि दिग्बली शुक्र आपको हर तरह का सुख देंगे। और उसमें भी शुरुआत का जो समय है जहां तीन चरण ये पुनर्वसु में गुजारेंगे, गुरु के साथ लाभ संबंध होने के कारण ये जबरदस्त है, आपको हर तरह से यहां फायदा मिलने वाला। विशेष करके विदेश गमन के लिए प्रयत्नशील हैं तो समझ लीजिए आपकी तो इच्छा ही पूरी होने वाली है। बहुत बढ़िया है आपके लिए। अब इस गोचर को और सुखद और श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए आपको क्या करना चाहिए? स्त्री का सम्मान करना चाहिए, अपने जीवन साथी का सम्मान करना चाहिए। मैं बात केवल पुरुषों के लिए नहीं कर रहा हूं, स्त्रियों के लिए भी कह रहा हूं, उन्हें भी स्त्री का सम्मान करना चाहिए। और बात यदि शुक्र को और ठीक करने की कहें तो गाय की सेवा, गो को हरा चारा, गाय को हरा चारा दीजिए, इससे शुक्र का और श्रेष्ठ प्रभाव उत्पन्न होगा। वृषभ के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से दूसरे में होने जा रहा है, तीसरे में होने जा रहा है, जो कि पुरुषार्थ का भाव है। अब पुरुषार्थ के भाव में शुक्र देखा जाए तो कैसे हैं, तो राहु की दृष्टि से दृष्ट। यहां राहु की दृष्टि से दृष्ट होना नुकसानदेह नहीं, वरन गुरु से तीसरे ग्यारहवें के संबंध से और अच्छी स्थिति उत्पन्न होगी। तो ये आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत अच्छा है, क्योंकि शुक्र अगर देखें तो आपके लिए अच्छी स्थिति उत्पन्न करेंगे, लाभ की स्थिति उत्पन्न करेंगे, मान सम्मान बढ़ाएंगे, छोटी मोटी यात्राएं होंगी और कई सारी हवाई यात्राएं भी होंगी, बौद्धिक क्षमताओं में आपकी वृद्धि होगी। यूं समझ लीजिए कि जीत, कामयाबी हासिल करने के लिए यदि आप चुनौतियों का डट कर सामना करते हैं, मेहनत और लगन से काम करते हैं, तो फिर कहना ही क्या। इंटरनेट या अन्य किसी संचार माध्यम से भी आपको शुभ समाचार प्राप्त होंगे। राह में आने वाली परेशानियां, कठिनाइयां खुद ब खुद आपका मार्ग छोड़ेंगी, भाग्य का साथ मिलेगा। समझ लीजिए इस गोचर काल के दौरान आप कोई बड़ी जीत हासिल करने जा रहे हैं, जिससे समाज में आपका मान सम्मान बढ़े, आपका नाम बढ़े। देखा जाए तो शुक्र आपके लिए षष्ठेश और आपके राशिपति बनकर के तीसरे में गोचर करेंगे। राहु की दृष्टि से दृष्ट होने से भी कोई विशेष नुकसान यहां नहीं होगा। चरित्र पर अपने अंकुश लगा करके रखना होगा। और देखा जाए तो शुक्र आपके राशिपति बनकर के तीसरे में गोचर करेंगे, पुरुषार्थ को अपना मित्र बनाना होगा। गुरु के साथ तीसरे ग्यारहवें के संबंध के कारण लाभ की स्थिति उत्पन्न होगी। धनागमन, धन संचयन सब होगा। समाज में मान सम्मान की वृद्धि होगी। निर्भर आप पर करता है कि आप अपनी छवि को कैसा बनाना चाहते हैं। इस गोचर काल के दौरान जब शनिदेव के नक्षत्र में शुक्र का गोचर होगा तो शनि से इनका षडाष्टक योग का संबंध होगा, लेकिन तब आपके लिए फायदेमंद है। यहां गौर करिएगा, औरों के लिए हो सकता है मैं खराब कहूं, लेकिन वृषभ के लिए यह गोचर बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। शनि के षडाष्टक संबंध के बावजूद शनि के नक्षत्र में अच्छा प्रभाव यहां देखने को मिलेगा। MITHUN के जातकों की यदि हम बात करें तो शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से दूसरे में होने जा रहा है। देखा जाए तो चंद्रमा की राशि में, आपकी राशि से दूसरे में। अब यहां बहुत गौर करने वाली बात है। दूसरा भाव आपके पैतृक संपदा का है, आपकी वाणी का है, आपके खानपान का है। अब यहां शुक्र को देखें तो शुक्र व्ययपति बनकर के दूसरे में गोचर करेंगे। अब गौर करिए तो व्ययपति बनके गोचर करने से समस्या नहीं है, पर समस्या है राहु की दृष्टि से दृष्ट होना। इस दौरान गलत खान पान की आदत बिल्कुल संभव है कि आपको लग जाए। हां, व्यय होगा, अच्छी चीजों पर भी व्यय होगा। संभव है आपके यहाँ संतति जन्म लेने वाला हो तो कोई कन्या संतति का जन्म हो, नन्हा संतति घर में आए जो कि घर में खुशियों का वातावरण बढ़ाए। अब इन चीजों पे खर्च हो तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन संभव है कि गलत आचरण, गलत खान पान, गलत संगति इत्यादि पर आपके खर्च हो सकते हैं। पैतृक संपत्ति से आपको लाभ होगा, सरकार से भी जुड़ करके लाभ हो, सरकारी कार्यों से भी लाभ। सुख समृद्धि में कोई कमी नहीं है, यह बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि शुक्र को व्यय का दोष नहीं होता है। फलतः द्वितीय में गोचर करने से व्यय से संबंधित कोई समस्या नहीं है, परंतु गलत संगति और गलत आदत की संभावना जरूर है। इस दौरान आप कुछ ऐसी गलत चीजों को खाने पीने में दिलचस्पी ले सकते हैं जिसमें नहीं लेना चाहिए था आपको। एक नंबर दो, शनि के नक्षत्र में भी जब संचरण इनका होगा तो शनि से षडाष्टक योग तो है, पर शनि भाग्य में है, फलतः यह गोचर आपके लिए वहां कहीं दिक्कत नहीं ला रहा है। स्वादिष्ट व्यंजनों के चक्कर में और जिह्वा की लोलुपता में बस गड़बड़ी मत कर लीजिएगा, बाकी यह गोचर अच्छा है। आपके आकर्षण में, आपके व्यक्तित्व में जबरदस्त निखार निखार निकल करके आएगा। लाल पुष्प देवी के मंदिर में जाकर के देवी को अर्पित करिए, यह गोचर उत्तम है। कर्क के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर जो कि आपकी राशि पर होने जा रहा है, अब गौर करिए तो शुक्र क्रमशः गुरु, शनि और बुध के नक्षत्र में संचरण करेंगे। अब ये गोचर आपके लिए देखा जाए तो कई मामलों में विचारणीय हो जाएगा। शुक्र यहां पर लाभपति बनकर के आपकी राशि पर गोचर करेंगे, फलतः धन लाभ में कहीं कोई कमी नहीं है, भौतिक सुख सुविधाओं में कहीं कोई कमी नहीं है, इसका खूब आप आनंद उठाएंगे। लेकिन यह जब मध्यावधि के करीब पहुंचेगा, जब शनि के नक्षत्र में यह संचरण कर रहे होंगे, समझ लीजिए मध्य समय होगा, आपको ऐसे समझ लेना है कि नौ सात जुलाई से शुरू हो रहा है, इकतीस जुलाई तक चल रहा है, तो लगभग बीच के जो समय होंगे उसी दौरान आपको कहीं ना कहीं खान पान पर भी नियंत्रण रखना है, स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना है, दाम्पत्य जीवन में भी कलह की स्थिति उत्पन्न होगी उसका भी ख्याल रखना है, और सबसे जरूरी है अपने चरित्र पर अंकुश लगाना, रिश्तों में संतुलन बनाए रखना। इस गोचर काल के दौरान, इस समयावधि के दौरान अगर आपने चरित्र पर अंकुश नहीं लगाया तो मुसीबत में पड़ेंगे। दाम्पत्य जीवन में कलह और परेशानी की स्थिति उत्पन्न होगी। हालांकि पारिवारिक जीवन सुखद आप बना लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं, पर विपरीत का विशेष सहयोग भी मिलेगा और विपरीत के कारण भटकाव भी उत्पन्न होगा, उस पर आपको नियंत्रण रखना होगा। हाँ, ये अच्छी बात है कि गुरु से तीसरे ग्यारहवें का संबंध बन रहा है, फलतः समस्याएं तो आएंगी, पर उससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि समस्याएं आपका ज्यादा कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगी। अगर जीवन साथी के साथ आपका संबंध मधुर बना रहे, जीवन साथी का आपको सहयोग मिलता रहे, जीवन साथी के सहयोग से आप हर तरह की परेशानियों से छुटकारा पा लेंगे, ये आपके लिए अच्छा होगा। जो लोग बिजनेस में दिलचस्पी रख रहे हैं, बिजनेस नया करना चाहते हैं, उनके लिए इस गोचर को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। कोई नया व्यापार इत्यादि आप शुरू करने की सोच रहे हैं, अवश्य करिए। और शुक्रवार के दिन शिव मंदिर में जाकर के शिवलिंग के ऊपर दही और चीनी अर्पित करिए और हो सके तो ब्राह्मण को दही चीनी खिलाइए, इससे भी आपको फायदा मिलेगा। तो ये उपाय आप करके शुक्र के इस गोचर को और श्रेष्ठ बना सकते हैं और शुक्र के इस गोचर से विशेष लाभ ले सकते हैं। सिंह के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से बारहवें में होने जा रहा है। अब देखा जाए तो शुक्र बारहवें में जब गोचर करेंगे तो शुक्र को वैसे बारहवें का दोष नहीं होता है। अब देखा जाए तो शुक्र कर्मपति बनकर के बारहवें में गोचर करेंगे। नक्षत्र आप जानते हैं ये तीनों कौन है, गुरु के साथ जो है इनका संबंध अच्छा है तीसरे ग्यारहवें का, राहु के साथ संबंध भी है, नवम पंचम है, शनि के साथ षडाष्टक योग बनेगा। परंतु अगर विदेश जाने, आप मान लीजिए किसी ऐसी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहे हैं जिसके चलते आपको बाहर जाने का मौका मिलने वाला था, बात नहीं बन पा रही थी, किसी न किसी कारण से अड़चने आ रही थी, ये काम आपका बनेगा। परंतु ये ध्यान रखना है कि बारहवें का शुक्र राहु की दृष्टि से दृष्ट और चंद्रमा की राशि में, चंद्रमा में क्या है, राशि में क्या है, प्रवाह है, जल में क्या है, प्रवाह। तो नियंत्रण जरूरी है अपने किस पर, विचारधारा पर। अगर आपकी उम्र अभी छोटी है, अभी आप शुरुआती दौर के यानी सोलह सत्रह साल के हैं, तो ऐसी संगति में जा सकते हैं, फंस सकते हैं जहां गलत आदतों के आप शिकार हो जाएं, गलत संगति मिल जाए आपको, तो आपको अपने स्वभाव पर वासनात्मक क्रियाएं जो बहुत आनंद देने वाली है वो आपके जीवन स्तर को निम्न बना देंगी। तो आपको बहुत सचेत रहना होगा, खर्च पर अपने नियंत्रण रखना होगा। विदेश यात्रा के प्रबल योग दिखाई पड़ रहे हैं, व्यापारी वर्ग व्यापार से अच्छा लाभ उठा सकते हैं और यूं समझ लीजिए कि लाभ के दृष्टिकोण से समय खराब नहीं है, बस चारित्रिक मजबूती की आवश्यकता है सिंह के लिए। गो पूजा, गाय की पूजा करिए, गाय को गुड़ खिलाइए, यह गोचर और ज्यादा आपके लिए उत्तम सिद्ध होगा। और कन्या के जातकों की यदि हम बात करें तो शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से लाभ में होने जा रहा है। अब देखा जाए तो शुक्र का यह गोचर जितने भी कन्या राशि के जातक हैं, गौर करिए, तीन नक्षत्र कौन-कौन, तो वो तीनों नक्षत्र क्रमशः गुरु के हैं, शनि के हैं और बुध के हैं। तीन चरण गुरु के नक्षत्र का है, चार चरण शनिदेव का है और दो चरण जो बचा वो आश्लेषा का है, बुध का। अब गौर करिए तो इस दौरान शुक्र आपकी राशि से लाभ में गोचर कर रहे हैं। शुक्र धनपति बनकर के लाभ में गोचर करेंगे, महाधनी योग का निर्माण हुआ। भाग्येश बनकर के लाभ में गोचर करेंगे, बहुत जबरदस्त महाधनी योग का निर्माण हुआ। यानी कन्या के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। अब जरा गौर करिए, इसी दौरान आपका विवाह इत्यादि हुआ हो तो समझ लीजिए कि जीवन साथी का आपके जीवन काल में आगमन भर मात्र से आपका ग्रोथ हो जाएगा। समझ लीजिए कि आपके सारे काम ही बनने वाले हैं। तो यह गोचर हर तरह से केवल और केवल शुभ ही शुभ है। आर्थिक स्थिति एकदम मजबूत हो जाएगी, बेहतर हो जाएगी, स्थिर हो जाएगी। यानी स्थिर वो नहीं कि रुक गई, बढ़ने वाली स्थिरता की अब टेंशन नहीं लेना। हर क्षेत्र से मदद, भौतिक सुखों में तो कहना ही नहीं, लाभ ही लाभ, सफलता ही सफलता, सुख ही सुख। shukra ka prabhaw ऐसा कि आप बस आनंद पर थोड़ा खर्च ज्यादा करने लगेंगे, फैशनेबल चीजों पर, कपड़ों पर, परफ्यूम पर खूब आपके खर्च होंगे, पर कोई बात नहीं, इससे तो कहीं कोई समस्या नहीं है। समाज में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा। पर ध्यान रखिएगा कि मित्रता सही है, पर विपरीत से, अब ऐसे मित्रता गलत नहीं मैं कह सकता हूं, पर यह ध्यान रखना है कि चरित्र पर अंकुश लगा करके ही। बाकी यह गोचर आपके लिए हर तरह से अति उत्तम है। खान पान पर नियंत्रण जरूरी है, चरित्र नियंत्रण नहीं रखा तो स्वास्थ्य में परेशानी अलग तरह की भी आएगी। बाकी इस गोचर को और श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए आपको गाय की सेवा करनी चाहिए, गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए, बहुत फायदा मिलेगा। और लाभ चाहते हैं तो श्री सूक्त का पाठ करिए।
TULA के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर दशम में है। अब देखा जाए तो शुक्र का यह गोचर जो कि दशम में होने जा रहा है, यहां पर शुक्र को दिग्बल से विहीन माना गया है। ये बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं मानी गई है और अष्टमपति बनकर के कर्म में जो जब गोचर करेंगे तो थोड़ी परेशानी कराएंगे। कार्यक्षेत्र में लड़ाई झगड़ा बहस विवाद फिजूल की स्थिति परेशानी उत्पन्न कराएंगे, यानी आपकी ऊर्जा का सही इस्तेमाल नहीं होने देंगे। इसलिए सबसे पहले तो खुद पर आपको नियंत्रण रखना होगा, खुद का ध्यान रखना होगा। कार्यक्षेत्र में उत्पन्न होने वाले गॉसिप इत्यादि से आपको बचना होगा, विवाद में फंसने से बचना होगा। वैवाहिक जीवन में आपकी कुछ समस्या उत्पन्न हो सकती है, उसका भी आपको ख्याल रखना होगा। विपरीत के प्रति आपका झुकाव जुड़ाव आपके दाम्पत्य में कलह की स्थिति उत्पन्न कराएगा। हालांकि एक बात अच्छी आपको बताना चाहता हूं कि भाग्य का साथ तो मिलेगा, परंतु हां, भाग्य के सहयोग के बावजूद आपके कार्यों में थोड़ी परेशानियां आएंगी। कार्यक्षेत्र को लेकर के संघर्ष तो रहने वाला है। जिन लोगों की नौकरी में प्रमोशन की स्थिति थी वो प्रयास करें, स्थानांतरण आपका होने वाला है। भगवती दुर्गा जी की आराधना करिए, कवच अर्गला कीलक का पाठ या नवार्ण मंत्र का जप, ये आपके लिए लाभप्रद होगा। वृश्चिक के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से नवम में है। अब देखा जाए तो शनि षडाष्टक योग में और राहु पंचम में, और यहां पर मैं आपके लिए कहना चाहूंगा कि यह गोचर आपके लिए बढ़िया है। मन को शांति मिलेगी, आध्यात्मिक कार्यों में आप खुद को लगाएंगे, यानी कुल मिलाकर के बहुत अच्छा है। पिता के स्वास्थ्य में भी लाभ दिखाई पड़ रहा है, पिता से संबंध भी मजबूत होगा, जीवन साथी से संबंध मजबूत होगा, दाम्पत्य जीवन में सुखद स्थिति आएगी, जीवन साथी के सहयोग से विशेष धनागमन होगा, छोटे भाई बहनों का सहयोग मिलेगा, बहनों के साथ यदि संबंध कोई समस्या खड़ी हो गई थी वो दूर होगी। यह गोचर, यह अवधि हर तरह से आपके लिए लाभप्रद है। बैंक बैलेंस में भी वृद्धि होने वाली है। बस अब यही कि बुरी चीजों पर आपको खर्च कम करना है। सुखद जीवन तो आपका ये बनाएगा, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि यह गोचर आपके जीवन को सुखद बनाने वाला है। बाकी आप इस समय से जितना लाभ उठा सकते हो उठाइए, अपने चरित्र पर अंकुश लगाकर और फिर आप आगे बढ़िए। यह गोचर कहीं से भी आपको दिक्कत नहीं दिलाने वाला है। बीच में जब शनि के नक्षत्र पुष्य में शुक्र का गोचर होगा तब भी मैं बता दूं कि कहीं कोई चिंता आपके लिए नहीं है, बल्कि माता के स्वास्थ्य में कोई परेशानी थी तो वो दूर होगी और उसी दौरान कोई अचल संपत्ति आप खरीद सकेंगे, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। धनु के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से नव, अष्टम में है और गौर करिए तो यहां पर थोड़ी परेशानी तो मुझे दिखाई पड़ रही है स्वास्थ्य को लेकर के। केवल शुक्र के अष्टम में होने से दिक्कत नहीं है, स्वास्थ्य को लेकर के चिंता है, क्योंकि राहु से ये दृष्ट हो रहे हैं, नवम पंचम के बावजूद दृष्ट हो रहे हैं, तो यहां आपको बड़ा सचेत रहना है। विपरीत का साथ तो मिलेगा, लेकिन यहां पर दो तीन चीजें हैं। गलत संगति में पड़कर के संचित धन का व्यर्थ में नाश दिखाई पड़ रहा है, वासनात्मक क्रियाओं से जुड़कर के स्वास्थ्य का नाश दिखाई पड़ रहा है और कहीं ना कहीं व्यर्थ की चीजों पर, दिखावटी चीजों पर, बनावटी चीजों पर आपका मन भी खूब उसमें आकर्षित होगा और उस पर आपके न चाहते हुए अनचाहे खर्च भी होंगे। देखिए, गुरु से शुक्र का संबंध तीसरे ग्यारहवें का होने के चलते कहीं ना कहीं आपकी चेतना जागृत रहेगी। आप जानबूझ के सोचेंगे नहीं गलत है, पर न चाहते हुए, न चाहते हुए भी आपसे वो चीजें होंगी जो नहीं होनी चाहिए। सो सबसे पहले तो अपने जीवन साथी के साथ संबंध मधुर बनाए रखिए। अपने ससुराल पक्ष वालों से हाथ जोड़ करके कुछ दिनों के लिए कह दीजिए कि वो अभी आपके जीवन में कुछ दिनों तक हस्तक्षेप ना करें, विशेषकर ये समय जब तक है, क्योंकि उनके हस्तक्षेप से भी काम बिगड़ने वाला है, तो उनका हस्तक्षेप नहीं होना, होना चाहिए। बाकी घर की खरीदारी इत्यादि के लिए जो आप खर्च कर सकते हो वो करिए, उसके लिए कोई मनाही नहीं है। और इस गोचर को और सुखद बनाने के लिए बस जीवन साथी के साथ मधुर संबंध बनाइए। अगर ससुराल पक्ष का आ रहा है तो कई कारण ये भी हो सकता है कि आप जीवन साथी के साथ संबंध मधुर नहीं रख रहे होंगे। दोनों पति पत्नी मिलकर के श्री सूक्त का पाठ करिए, यह आपके लिए फायदेमंद होगा। मकर के जातकों की बात करें तो यह गोचर आपकी राशि से सप्तम में है। अब देखिए मकर के जातकों के लिए यह गोचर कैसा है। मकर के जातकों के लिए यह गोचर आपके दाम्पत्य जीवन में परेशानियों को उत्पन्न कराने वाला है, आपका मन भटकाने वाला है इधर उधर की जगहों पर, समझ रहे हैं, जीवन साथी को छोड़कर, मैं दोनों के लिए कह रहा हूं, भटकाव लाएगा, विवाद कराएगा, जीवन साथी पर व्यर्थ में आप गुस्सा करेंगे, शक करेंगे, कहीं ना कहीं ये दाम्पत्य जीवन को ठीक नहीं रहने देगा। और अब अगर कहीं दाम्पत्य जीवन में परेशानी है तो विच्छेद की ओर भी ले जाएगा। वासनात्मक क्रियाओं में आपका मन लगेगा और यूं समझ लीजिए कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जिसको कहते हैं, या आप अपने प्रेमी के प्रति भी ईमानदार न रह पाएं, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। यहां ध्यान रखिएगा। मान लीजिए आप पहले से ही बहुत अच्छे हैं, मैं पहले ही प्रारंभ में ये बात बता दिया था कि जिनके संबंध अच्छे हैं उनके लिए क्या चिंता की बात, लेकिन जहां पहले से किंतु परंतु लगा है वहां पर बात बिगड़ सकती है। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है, अन्यथा जो संबंध है उसको नुकसान पहुंचने वाला है। बाकी आप अपने रूटीन कार्य करते रहिए, परेशानियों से बचे रहेंगे, जीवन साथी के प्रति वफादार बने रहिए, ईमानदार बने रहिए। बाकी कोई नया व्यापार इत्यादि शुरू मत करिए। देवी के मंदिर में जाकर के पति पत्नी दोनों दे, देवी को लाल पुष्प या गुलाब का पुष्प अर्पित करिए, फायदा होगा। कुंभ के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से षष्ठ में होने जा रहा है। अब देखा जाए तो गुरु, शनि और बुध के नक्षत्र में शुक्र का गोचर है और शनि के साथ षडाष्टक योग, राहु के साथ नवम पंचम योग, षष्ठ में गोचर जो है, यहां पर आपको अकारण स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां देखने को मिलेंगी। जिन लोगों को मधुमेह इत्यादि की शिकायत है उनका, उनकी शिकायत बढ़ेगी। जिनको मूत्र रोग है उनकी समस्या गंभीर रूप ले सकती है, तो ध्यान रखना होगा। विवाद में पड़ने से बचना होगा, अन्यथा आप बुरी तरह से फंस सकते हैं। अनैतिक कार्यों से बचना होगा, अन्यथा समाज में आपकी छवि बिगड़ेगी। खर्चीले स्वभाव पर अंकुश लगाना होगा। व्यर्थ के व्यय से नहीं बचे तो धन को लेकर के चिंता बढ़ जाएगी। विरोधी पक्ष इस गोचर काल के दौरान आपके बड़े मजबूत होते दिखाई पड़ रहे हैं और आपको मानसिक रूप से प्रताड़ित भी करेंगे, पर फिर खुद को मैं कहूंगा मजबूत रखिए। कार्यक्षेत्र में जो भी आपके वरिष्ठ जन हैं उनसे सहयोग लीजिए, माता पिता जो भी आपके शुभचिंतक है, जीवन साथी, सबसे राय मशवरा करिए।
देखिए, जितना शांत रहने का प्रयत्न करेंगे, जितना सोच विचार कर कदम उठाने का प्रयत्न करेंगे, उतना यह गोचर आपके लिए अच्छा होगा। शांति और सोच विचार करके जब कदम उठाया जाए तो चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। बाकी इस गोचर काल को और सुखद बनाए बनाए रखने के लिए गाय को हरा चारा शुक्रवार के दिन अवश्य दीजिए, ये आपके लिए लाभप्रद होगा। देवी के मंदिर में घी का दिया जलाने से भी आपको लाभ होगा। और मीन के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर पंचम में होने जा रहा है। अब देखा जाए तो यहाँ संतान पक्ष से थोड़ी चिंता उत्पन्न कराने वाली स्थिति है। संतान की जिद, चिंत, संतान की जिद, संतान का बर्ताव, संतान की चाल चलन, गलत संगति के कारण आप परेशान होंगे। जरा सचेत रहना होगा, संतान पर ध्यान विशेष रूप से दीजिए। प्रेमियों के लिए भी थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। प्रेम संबंध में तीसरे के आगमन संभव है, या तीसरे के आगमन कह लीजिए, शक कह लीजिए, तीसरा शक जो है तीसरा ही है, तो इसके चलते भी परेशानी आएगी। और प्रेम संबंध हो तो यहां पर एक बात ध्यान रखिएगा कि आप बहुत ज्यादा अपने साथी के प्रति ईमानदार नहीं रह पाएंगे। हालांकि बाकी मामलों में कोई दिक्कत नहीं है, आप धन कमाएंगे, एक्स्ट्रा धन कमाएंगे, यात्रा आपके लिए दिखाई पड़ रही, विदेश गमन की स्थिति दिखाई पड़ रही, आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत दिखाई पड़ रही, गीत संगीत के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो आपका नाम बड़ा होने वाला है। तो इन सभी मामलों में ठीक है। जो परेशानी है वो प्रेम संबंध में थोड़ी दिक्कत दिखाई पड़ रही, भटकाव दिखाई पड़ रहा है। शिव मंदिर में जाकर के शिव जी को सफेद पुष्प अर्पित करिए, चंदन अर्पित करिए, फायदा होगा। यह गोचर मीन के जातकों के लिए कुछ मामलों में अच्छा भी है, जैसे व्यापार इत्यादि करना चाहते हैं तो करिए। जो चिंता है थोड़ी संतान के शिक्षा इत्यादि को, संतान के भटकाव को लेकर के प्रेम संबंध में परेशानी, और खान पान पर ध्यान नहीं रखा तो पेट जन्य रोग की संभावना। और रोग जो भी होंगे वो नए नहीं है, पुराने ही हैं, लेकिन अब ध्यान नहीं रखा तो बढ़ जाएंगे। तो प्रिय दर्शकों, ये था MESH से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए शुक्र राशि परिवर्तन का प्रभाव। आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।